Hi guys, this is Vineet here, welcome to my channel. So एक banking एस्पिरेंट के मन में सबसे बड़ा जो सवाल होता है जब भी वो स्टार्ट करे या बीच में या कभी भी, ये सबसे बड़ा सवाल यही है कि हम मेंस का प्रिपरेशन कब स्टार्ट करें, पहला बात तो। और दूसरा है कि मेंस का प्रिपरेशन करें कैसे। तो इस वीडियो में मैं यही बताऊंगा आपको। बाकी मैं IBPS PO mains, SBI PO mains और SBI Clerk mains, ये जो भी एग्जाम्स मैंने निकाले उनके मेंस के strategy अलग-अलग से लेके आ जाऊंगा। तो मैंने 2022-23 में 6 मेंस एग्ज़ाम निक-, निकाले हैं। सो, मैंने क्या strategy, क्या strategy follow किया, मैंने कैसे किया, मैं ये भी बताता हूँ। आप strategy भले मेरा सुन लो, बट follow तभी करो अगर वो आपके लिए वर्क करे। ऐसा नहीं कि आप एकदम ब्लाइंडली follow कर रहे हो किसी को भी। आप strategy सबका सुनो, काफ़ी लोग आपको देंगे, बट आपको follow वही करना है जो आपके लिए काम आए, आपके लिए आपको लगे कि हाँ इससे मेरा काम हो सकता है, बेनिफिशियल लगे, उसी को follow करना। So let's begin. तो जो सबसे बड़ा सवाल है कि स्टार्ट कब करें, तो देखो मैंने प्री का जब स्टार्ट किया था तो बीच में मैं थोड़े थोड़ा मैंने देखा था किसी किसी का वीडियोस, टीचर्स का भी देखा था। इनफैक्ट मुझे थोड़ा गलत लगा उनका strategy, बाद में रियलाइज़ हुआ। तो मैंने प्री का स्टार्ट करने के बाद मेंस का भी मैं थोड़ा थोड़ा करने लगा। तो क्या हुआ, जैसे अभी मैं प्री का reasoning कर रहा था तो मैंने मेंस, मेंस लेवल का पज़ल उठा लिया। तो मुझे ये पज़ल करने में इनिशियली कुछ कुछ इवन 30 से 40 मिनट भी लग रहे थे एक पज़ल करने में। तो इससे मुझे क्या रियलाइज़ हुआ कि नहीं, अभी मेरा लेवल वैसा नहीं है, मेंस का लेवल अभी करने से बेटर है कि मैं पहले अपना प्री का लेवल को ऊपर कर लूँ, तब मैं इस चीज़ पे आऊँ। एक क्वेश्चन पे अगर 30 से 40 मिनट लग रहा है तो समझिए आपका अभी उतना कॉन्सेप्ट नहीं है क्लियर कि आप अच्छे से बना लो या प्रैक्टिस नहीं है, जो भी कह सकते हैं। तो मेरा तो यही कहना है कि स्टार्ट तभी करें आप जब आपका प्री का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। मैं यही कहता हूँ बार-बार, और स्पेशली बिगनर्स जो पूछते हैं ये बार-बार, आपको तभी स्टार्ट करना है जब आपका प्रीलिम्स का जो भी कॉन्सेप्ट है वो 100% क्लियर हो जाए। ये क्यों कहता हूँ मैं बार-बार, ये अगर 100% क्लियर हो गया आपका तो आपको मैं सच में बता रहा हूँ 40 टू 50% मेंस का कॉन्सेप्ट आपका हो गया।
ये मान के चलिए, क्योंकि मेंस में सवाल कॉन्सेप्ट वही होता है, बस थोड़ा लेंथी हो जाता है या डिफ़िकल्ट कर देते हैं उसको कि ज़्यादा बच्चा ना बना पाए उतने टाइम में, नॉर्मल एक बच्चा। तो इसके लिए प्री का कॉन्सेप्ट क्लियर करना पहले बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, अब कोई कोई होगा जिसको बर, आ, नहीं लग सकता ये strategy बराबर, तो आप अपने हिसाब से follow कर सकते हो, प्री और मेंस का साथ में कर सकते हो। अगर आपका हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, और जैसे करते आ रहे हो वैसे ही करो। अगर वो उससे अच्छा आपको रिजल्ट मिल रहा है तो, रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो फिर आपको चेंज करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो गलती है, मैं यही बोलता हूँ। तो पहला ये चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ कि आप जो मॉक्स लगाओगे, ये मॉक्स में जब तक at least at least 85 to 90 percentile, अगर आपको ये रेंज में मॉक्स में नहीं आ रहा है तो मैं बोलूँगा आप अभी मेंस के लिए रेडी नहीं हो, you are not ready for mains. क्योंकि अगर आपको इतना परसेंटाइल नहीं आ रहा है तो नॉर्मल एक यूआर कैंडिडेट या दूसरे कैटेगरीज के लिए भी बोलूँगा मैं, क्योंकि आपको इन दी एंड सिलेक्शन लेना है तो अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। अगर इतना नहीं आ रहा है तो आप प्री ही नहीं क्लियर कर पाओगे, अगर वैकेंसी ज़रा भी कम आ गया तो। तो इतना आपको टारगेट करना है। अदरवाइज़ क्या होगा, आप साठ सत्तर परसेंटाइल लेके आ रहे हो और मेंस का भी कर रहे हो, तो क्या हो रहा है, आपको जो टाइम एक्चुअली प्री में देना चाहिए वो आप मेंस में दे रहे हो, तो उधर आप गलत कर दे रहे हो। तो इस मोमेंट में जब तक आपका इतना ना आए तो you are not ready for mains, तो आपको जीए भी नहीं करना चाहिए। जीए भी तभी करना चाहिए जब आप इस रेंज को कंसिस्टेंटली बार बार इसको आप इसके ऊपर जा रहे हो या इस रेंज में आ चुके हो कंसिस्टेंटली, तो आपको मेंस का प्रिपरेशन स्टार्ट कर सक कर देना चाहिए। तो ये दो पॉइंट को आप दिमाग में रख सकते हो कि स्टार्ट आपको कब करना है। अगर इन दोनों में से एक भी पॉइंट आपका नहीं हो रहा है तो I would suggest कि आप और वर्क करो प्री के कॉन्सेप्ट पे, क्यू आर ई के। मैंने strategy वीडियोस लाए हैं क्यू आर ई के, एनालिसिस उसमें बताया मैंने कैसे क्वेश्चंस आते हैं, आप उसको follow कर सकते हो। और बाकी और प्रैक्टिस लगाओ, प्री का कहाँ से क्या करना है मैंने बताए हैं, प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे, गाइडली है, बाकी सेक्शनल और ये सब आप लगा सकते हो। तो ये दो आपका होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं कैटेगरी की बात करता हूँ, कैंडिडेट्स किस किस कैटेगरी में आते हैं। तो एक तो हो गए बिगनर्स, फिर एक मिड में आते हैं जिनका थोड़ा थोड़ा हो गया है प्री का, और एक थोड़े सीजन्ड।
सीजन मतलब बेसिकली एक्सपीरियंस्ड, एग्ज़ाम दे चुके हैं, एक दो साल हो चुका है, प्री क्लियर होते जा रहा है। अब अब मेंस का सवाल उठता है कि मेंस निकल रहा है या नहीं, या नहीं निकल रहा है। तो बिगनर्स तो मेंस के साथ स्टार्ट ही मत करो, प्री से ही स्टार्ट करो। प्री का कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर करो। मॉक्स में जब तक 85 टू 90 परसेंटाइल नहीं आ रहा है तब तक आप मेंस का नहीं स्टार्ट कर सकते, नहीं तो आप पीछे हो जाओगे। क्योंकि आपको अगर प्री का ही आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, इसी के रीज़न की वजह से आपको इतना परसेंटाइल नहीं आ रहा है, तो आप मेंस के पीछे अगर पड़ गए और जीए ये सब करने लगे, जो आपको टाइम क्यू आर ई में देना चाहिए वो आप मेंस के इस पे देने लगे, तो फिर बहुत मुश्किल है दोस्त। सो ये आपको ध्यान रखना है, ये कोई बताता नहीं है जल्दी, ठीक है, ये वाला चीज़ तो ये ध्यान रखना है। इधर ही बहुत लोग गलत जाते हैं। काफ़ी लोगों ने मुझसे बात कर, मैंने देखा है कि प्री का क्लियर नहीं है कॉन्सेप्ट और आप जीए और ये सब पढ़ रहे हो, तो वो चीज़ नहीं करना है बिल्कुल। मिड में जो आते हैं, कभी-कभी ज़्यादा, कभी ज़्यादा आता है, कभी कम आता है, स्कोर अप और डाउन हो रहा है। तो ये अप और डाउन क्यों हो रहा है, ये रीज़न फाइंड आउट करना है और, और प्रैक्टिस करना है। आपको भी इन यही रेंज में कंसिस्टेंटली आना है, बार बार ये अप एंड डाउन वाला चीज़ नहीं होना चाहिए, ये कंसिस्टेंट होना चाहिए। अगर आपने दस प्री के मॉक्स लगाए हैं तो दस में से आठ तो अच्छे ही होने चाहिए, दो खराब हो गए चलो ये अंडरस्टूड है कि हो जाता है कि कभी, मेरे भी होते थे, तो ये ठीक है, बट आपको कंसिस्टेंसी लाना पड़ेगा, तब आप मेंस का स्टार्ट कर सकते हो। और जो एक्सपीरियंस्ड है, जिनका प्री निकलने ही लगा है या प्री में कंसिस्टेंटली आने लगा है, तो आप प्री में टाइम आप कम कर दो, मॉक्स थोड़े प्री का आप मॉक्स से कर सकते हो और मेंस का स्टार्ट कर दो प्रेपरेशन। मेंस पे ज़्यादा टाइम दो, practice Q R E plus G A every day, और दो या तीन दिन पे एक बार या दो दिन पे एक बार आप प्री का मॉक दे सकते हो आपको, क्योंकि अब ऑलरेडी आपका प्री का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा, इसके लिए आपके हर प्री निकल रहे हैं, तो आपको अब प्री पे ऐसा बहुत टाइम नहीं देना है। हाँ, आपको लग रहा है लैक ऑफ प्रैक्टिस या स्पीड कम हो गया, तो आप कह रहा हूँ मैं एक दो दिन आप करोगे प्रैक्टिस तो आपका स्पीड वापस आ जाएगा, सेक्शनल लगा दो, मॉक लगा दो, तो आपको ये strategy follow करना है। अब क्यू आर ई स्टार्ट, अब स्टार्ट कैसे करना है मेंस के लिए, तो देखो आप एक बार पढ़ चुके हो तो मैं क्वेश्चंस बताता हूँ बेसिकली कैसे टाइप के होते हैं। Quants में मेंस में जो क्वेश्चंस आते हैं, डी आई केसलेट्स, ये मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल के आते हैं।
ये मैं पीओ मेंस की बात कर रहा हूँ, क्लर्क मेंस में भी आते हैं और यही बल्क क्वेश्चंस यही रहते हैं, ठीक है। पहला, बाकी डेटा सफिशिएंसी रहता है। थर्ड, क्वाड्रेटिक या नंबर सीरीज के फॉर्म में रहते हैं आजकल, थोड़ा एल्जेब्राइक रहता है, थोड़ा एल्जेब्रा टाइप्स रहता है। बट ये वाला जो चीज़ है इसमें आपको मार्क्स स्कोर करना है, इसमें मार्क्स स्कोर होता है, ठीक है। डीआई केसलेट्स में ना आप एक डीआई देखोगे जो पक्का डुएबल होगा, जो थोड़ा नॉर्मल होगा, जो आपको आता होगा, तो ये डीआई फाइंड आउट करना है। ये कैसे आपको पता चलेगा? ये प्रैक्टिस से समझ में आएगा कि हाँ ये हो सकता है, इसमें कम टाइम लगेगा, ठीक है। डेटा सफिशिएंसी में चार पाँच क्वेश्चंस आते हैं या दो तीन वैसे आते हैं, इसमें एक दो क्वेश्चन तो रहेगा ही जो आपसे बन सकता है, ठीक है। तो Quants लगभग ऐसा होता है। एलआर में पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट ज़्यादा होता है, बहुत भी ज़्यादा नहीं होता है बट होता है। इसमें भी दो मार्क के एक मार्क के होते हैं, ये भी मॉडरेट टू डिफिकल्टी होता है, बट आप वन मार्क वाले देखोगे तो वो इजी होते हैं थोड़े कंपेरेटिवली, तो आपको ये वाले ढूंढ के कर देने हैं, ठीक है। फिर कोडेड वाले आजकल आते हैं, कोडेड सिलॉग, इनइक्वालिटी या ब्लड रिलेशन या डायरेक्शन सेंस, तो ये वाले आते हैं, ये आपको कर देना है, ये छूटना नहीं चाहिए। फिर मिसलेनियस आता है। मिसलेनियस में नॉर्मल अल्फ़ाबेट्स या वैसे टाइप के थोड़े घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और क्रिटिकल Reasoning आता है, पाँच से छः क्वेश्चन है, काफ़ी किसी किसी में ज़्यादा भी होता है। तो ये आपको बिना प्रैक्टिस के तो बिल्कुल मैं सजेस्ट नहीं करूँगा करने के लिए, क्योंकि इसमें गलत होने के चांस ज़्यादा होते हैं। एक और होता है मशीन इनपुट आउटपुट या कोडिंग डिकोडिंग, ये भी करने लायक एक्चुअली होता है। इतना अगर आपको लॉजिक समझ में आ गया तो पाँच क्वेश्चन रहते हैं इसके, तो ये बिल्कुल बन जाएगा। तो ये आपको प्रैक्टिस से समझ में आने लगेंगे, हार्ड इतना नहीं होता है, बन सकता है। S B I P O mains में भी आया था ये, और मुझे तो मैंने बना लिया था वो। तो ये वाला बनाने लायक होता है, ये वाले बनाने लायक होता है। पज़ल में आपको एक ना एक ऐसा नॉर्मल मिल जाएगा थोड़ा कि आपको समझ में आएगा कि हाँ ये मेरे से बन सकता है। अब ये भी कैसे होगा, ये भी प्रैक्टिस से ही होगा, ठीक है। और एक मार्क के भी, दो मार्क के, एक मार्क के होते हैं, ठीक है। तो।
IBPS और SBI PO mains में, बाकी RRB PO mains में 1.25 मार्क्स के होते हैं। तो वो थोड़े RRB PO mains के थोड़े ईजी होते हैं compare to IBPS PO and SBI PO. तो IBPS PO SBI PO में एक मार्क के भी जो आएंगे वो आप देख सकते हो। IBPS PO में वो आपसे हो सकता है, जैसे इस IBPS PO में इस बार भी जो आया था वो डुएबल था। बाकी ये वाले जो क्वेश्चंस है ये वाले आपको ढूंढ के कर देने एकदम पहले ही, ये इजी होते हैं थोड़े, डुएबल एकदम, और आते ही हैं हमेशा पेपर में। तो ये सबसे तो आपका आराम से सेक्शनल कट ऑफ निकल ही जाएगा और आप ज़्यादा भी स्कोर कर सकते हो इतना करके। ये मैंने जितना मुझे याद है अभी उतना मैंने बताया आपको। English में जो बल्क पार्ट होता है, जो बल्क मतलब सबसे ज़्यादा आता है वो आरसी ही आता है। ये मैंने आपको strategy वीडियो में बताया था। English में जो सबसे ज़्यादा है वो आरसी ही आता है, एरर डिटेक्शन आता है, क्लोज टेस्ट या फिलर वैसे टाइप के आएंगे। यही जो मेन है सबसे ज़्यादा आरसी ही होता है। तो इसके लिए आपको आरसी प्रैक्टिस करने पड़ेंगे मेंस लेवल के, प्रैक्टिस it every day, ठीक है। ये हर दिन करना है आरसी, दो आरसी कम से कम प्रैक्टिस करो एवरी डे, रीडिंग हैबिट भी लगेगी। और मेंस का आरसी इतना ईजी नहीं होता है, जैसे मैं प्री के लिए आपको बोलता हूँ आपको बस कीवर्ड्स देखना है और देख लेना है। मेंस का हर क्वेश्चन कीवर्ड से नहीं होगा, थोड़ा लॉजिकल भी होता है तो देखना पड़ता है, घुमा फिरा के भी पूछते हैं थोड़ा, तो वो देखना पड़ता है। और ये आरसी में थोड़ा वोकैब भी कभी-कभी आ जाता है, मोस्टली प्री में तो वोकैब पूछते ही हैं, इसमें भी पूछ ही देते हैं कुछ ना कुछ करके। तो बेसिकली यही सब होता है। एरर डिटेक्शन के थोड़े घुमा फिरा के भी पूछ सकते हैं। एरर के बदले वो बोल देंगे कि जो सही है वो वाला बताओ इन पांच ऑप्शन में, स्टेटमेंट में, जैसे इस बार SBI PO में आया था, तो वो डिफिकल्ट हो जाता है काफ़ी, तो आपको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा ये चीज़। तो अब जीए का मैंने strategy वीडियो लाया है, वो strategy वीडियो एक बार देख लेना, वो मेंस के लिए ही है क्योंकि जीए मेंस में ही आता है, ठीक है। तो वो एक बार अच्छे से देख लेना, उससे आपको हेल्प मिल जाएगा strategy playlist में जाके। तो ये बेसिकली ये मेंस का हुआ। अब करना किधर से है, वेयर, तो पहला तो देखिए आपको यूट्यूब पे काफ़ी playlist मिल जाएंगे, बहुत अच्छे वाले कंटेंट वाले। मैं इनके लिंक डाल दूंगा कुछ के डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में, जिससे आपको हेल्प मिल जाए और आप और ऐसे ढूंढ लोगे। नहीं तो आप मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको सेंड कर दूंगा। तो ये हुए यूट्यूब playlist से आपको क्यों स्टार्ट करने बोल रहा हूँ मैं, जो टीचर्स आपको बताएंगे क्वेश्चंस कैसे करना है और आपको बेसिकली एक मेथड बताएंगे कैसे स्टार्ट करते हैं, कैसे आंसर पे आते हैं, उससे काफ़ी हेल्प मिलता है इनिशियली। तो इनिशियली आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप वाई टी प्लेलिस्ट से स्टार्ट करो। आप देखो टीचर कैसे बनाता है, कैसे उनका लॉजिकल वे होता है क्वेश्चन के अराउंड जाने का और सॉल्व करने का, और मेथड सीखना सबसे इम्पॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट कैसे वो यूज़ करते हैं। तो वही एक चीज़ है, तो वो इससे आपको समझ में आएगा तीनों के लिए, English, एल आर और Quants. तो एक ये है जिनको एकदम वीडियो से एकदम होता ही नहीं है, वो है दिक्कत है, तो आप गाइडली का बिना सोचे बंडल पीडीएफ ले लो। हज़ार हज़ारों क्वेश्चंस, लाखों क्वेश्चंस है इसमें, एग्जाम वाइज, सेक्शन वाइज, ये मैं दिखा भी चुका हूँ दो तीन बार आपको कैसा होता है। और इसमें पीडीएफ फॉर्मेट भी है, टेस्ट और क्विज फॉर्मेट भी है, ठीक है, और सबके वीडियो सोल्यूशन भी है। और इसमें topic wise, section wise, exam wise, main जो होता है, मुझे एग्ज़ाम वाइज ही सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस किया था मैंने, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम वाइज पीडीएफ भी होते हैं, टेस्ट होते हैं, तो आप एग्ज़ाम वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो इससे आपका मेंस का प्रैक्टिस, मेंस के लेवल के काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस और जो प्रीवियस ईयर्स में आए हैं वो टाइप के भी क्वेश्चंस को देख के ये लोग वैसे टाइप के क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर देते हैं आपको, तो इससे काफ़ी अच्छा प्रैक्टिस होता है। ये हुआ। फिर थर्ड पॉइंट जो है, आपको सेक्शनल्स लगाने या टॉपिक वाइज टेस्ट, जो टॉपिक आपको लगता है आपको प्रैक्टिस चाहिए उसका, ये भी इम्पॉर्टेंट है काफ़ी। फिर जाके आपको मॉक्स लगाना है जब आपका थोड़ा प्रैक्टिस हो जाए तो, और जीए पढ़ाई हो जाए तभी। इतना आपका, आप ये दो कर लोगे, वाई टी प्लेलिस्ट से भी हो सकता है पढ़ाई, कोई तकलीफ़ नहीं है इसमें। जिनको लेकिन हाँ वीडियो से प्रॉब्लम है, नहीं हो पाता, तो वो गाइडली बंडल पीडीएफ से कर सकता है। बट मेरा एक यही इशू है कि मैं यही बोलूँगा कि आपको थोड़ा मेथड अगर आप कहीं देख लोगे थोड़ा तो बेटर होगा आपके लिए, थोड़ा जल्दी ग्रास्प होगा और आप अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओगे। फिर आप सेक्शनल्स और टॉपिक वाइज लगा सकते हो, मॉक्स लगा सकते हो। उसके बाद जब आपका इतना हो जाए तो फिर आप आपको कॉन्फिडेंस थोड़ा आ जाएगा। और आपने स्कोर तो देख ही लिया है कि 225 और 250 मार्क में कट ऑफ्स कितने होते हैं। ये SBI PO का बोल रहा हूँ मैं, ये सेवेंटी टू एट्टी के रेंज में होता है IBPS PO का। तो आपको पता है कि स्कोर ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लाना है। RRB PO का भी वैसा ही कुछ रेंज में होता है।
तो ये एक कट ऑफ का रेंज बताया मैंने। तो आपको पता है कि आपको ऐसा नहीं है कि स्कोर एकदम 225 का है तो डेढ़ सौ, ढाई सौ, ढाई सौ में 200 लेके आना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप बिल्कुल निकाल सकते हो एग्ज़ाम, थोड़ा बस स्ट्रैटेजाइज कर लो कि कैसे प्रिपेयर करोगे। प्री के साथ मेंस, मैं तो नहीं बोलता हूँ प्री के साथ मेंस का प्रिपरेशन करने, जो मैंने शुरू में बताया वो ध्यान देना प्लीज़। अगर फिर भी आपको, लेकिन आपको अगर आपके लिए वर्क कर रहा है वो चीज़ तो आप बिल्कुल follow करो। मेरे लिए नहीं किया था ये चीज़, तो मैंने पहले अपना प्री का कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट अच्छे से कर लिया। मैंने प्री जो मॉक्स डाले हैं आप देख सकते हो कैसे मैं सॉल्व करता था। तो ये मेरा जब हो गया तो ये इसके वजह से मुझे मेंस में काफ़ी बूस्ट मिला, हेल्प मिला, क्योंकि मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका था, बेसिक्स क्लियर हो चुके थे। तो मेरा मेंस का ऑलमोस्ट समझो फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट इसी के वजह से हो गया। जो मैं, जो अभी देखिए, अभी कोडेड, कोई कोडेड जैसे मैं बता रहा था, ये जो कोडेड आते हैं, ये स्टार एट हैश, इनका मतलब किसी का मतलब वेस्ट होगा, किसी का मतलब ईस्ट, किसी का नॉर्थ, किसी का साउथ। तो ये आप नहीं कोड डिकोड कर सक कर सकते क्या आप कर सकते हो बिल्कुल। फिर आपको नॉर्मल जो डायरेक्शन आप प्री के लिए सीखे हो वही चीज़ आपको वही सब बनाना है, वही सब बना रहता है, तो ये सब हो जाता है। वैसे ही सिलॉक्स का भी है, वो बता देंगे all A all A R B के लिए ये कोड दे देंगे, तो आप एट का मतलब ऑल ए आर बी वैसा हो गया। तो ये चीज़ आप डिकोड कर सकते हो, ये कुछ नहीं है, ये एक बार डिकोड कर लिया तो फिर प्री का ही हो जाता है ये क्वेश्चन। तो ये सब कैसे क्लियर होता है जब आप प्री का पूरा कर लेते हो तब। तो यही एक सबसे बड़ा पॉइंट है जिसलिए मैंने ये वीडियो बनाया, जिस जिनको बहुत डाउट होता है कि कब स्टार्ट करें। I hope इससे आपको एक आंसर मिलेगा, सोल्यूशन मिल जाए कि कब कैसे स्टार्ट करना और कहाँ कैसे क्या करना है। ये जो मैंने बताया कहाँ से कर सकते हो आप और क्या लॉजिकल फ्लो रखना है। तो मैंने पहले प्री का ही किया, मेरा strategy यही था, पूरा प्री का ख़त्म किया, फिर फिर मेंस का किया, मॉक्स दिया, सेक्शनल्स दिया बहुत, और वैसे प्रैक्टिस किया मैंने। इंग्लिश का ध्यान रखना, ये आपको एवरीडे प्रैक्टिस करना चाहिए। ये आरसी और ये सब गाइडली अगर है पर आपके पास तो आपको मिल जाएगा। बाकी एरर डिटेक्शन ये सब जो बाकी क्वेश्चंस है वो आपको तो यूट्यूब playlist पे मिल जाएंगे। बट आरसी के लिए आप या तो ये कर सकते हो गाइडली का तो आपको लेना चाहिए, या तो आप स्मार्ट कीड़ा पे फ्री आरसीज रहते हैं, तो आप वो भी दे सकते हो। बल्क ऑफ आरसीज है, बहुत आरसीज है उस पर मेंस लेवल और प्री लेवल दोनों के, तो आप उधर से प्रैक्टिस कर सकते हो। इससे रीडिंग हैबिट आएगा और जो हार्ड टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो आपको देखने का आदत हो जाएगा, तो मेंस में वैसा नहीं लगेगा, आप मेंस में अच्छे से कर लोगे। So I hope this helps you. बाकी मैं अलग से strategies IBPS PO clerk SBI का और RRB और बाकी जो मैंने एग्ज़ाम दिए थे उसके मैं अलग से मेंस के स्ट्रैटेजीज लेके आ जाऊंगा, ठीक है, वो समझा दूंगा मैं। उसके लिए आपको क्या क्या करना है, एग्ज़ाम का पूरा एनालिसिस बता दूंगा कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, प्रीवियस ईयर्स के कैसे आए हैं और आपको क्या क्या करना चाहिए एकदम अच्छे से। जैसे मैंने RRB PO का एक strategy वीडियो लेके आया था, वो आप देख लेना, उसमें मैंने अच्छे से समझाया कैसे क्वेश्चंस आते हैं। So I hope this helps you and कुछ क्वेश्चंस होंगे तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ लेना। एंड अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना, so that you don't miss out on any update. And stay tuned, keep preparing.